इस थियरी का नाम है average, concept of average in ALP computation. तो लुक एट दिस, इसके ऊपर थोड़ी बहुत बात तो मैंने की थी, वापस डिटेल बात अभी देखो। ये देखो, ये एग्जांपल देखना। Imagine first method, first method को इमेजिन करो, नहीं तो पढ़ा ही नहीं पाऊंगा। कंपेरेबल अनकंट्रोल्ड प्राइस मेथड। तो सी, उसमें हम लोग क्या करते, जो प्रोडक्ट एक्स ने वाई को बेचा है वैसे मिलते जुलते सिमिलर ट्रांजेक्शन्स पकड़ते हम, उसको क्या बोलते हैं इंग्लिश में, कंपेरेबल अनकंट्रोल्ड ट्रांजेक्शन। अनकंट्रोल मतलब जो ट्रांजेक्शन अनरिलेटेड पार्टी से किया हुआ है, और कंपेरेबल मतलब सिमिलर ट्रांजेक्शन। जैसे सेल ऑफ वॉचेस है तो ये भी sale of watches. But problem क्या हुई मालूम है, एक्स लिमिटेड से हमने जब बातचीत की तो उसने बोला भाई हम तो किसी को 140 से बेचते तो किसी को 110, किसी को 150 तो 120, मतलब आउटसाइडर्स प्राइस में भी वेरिएशंस है। चलो अगर ऐसा होता ना कि सारे जहां को वो 130 में बेचता है एंड फिर इसको 125 में बेचा है तो, तो काम खत्म हो गया ना। अरे अगर आउटसाइडर्स प्राइस में यूनिफॉर्मिटी होती तो, तो मिल गया एएलपी। बट इधर प्रॉब्लम क्या है, आउटसाइडर्स प्राइस में भी यूनिफॉर्मिटी नहीं है, देयर इज वेरिएशन। खैर आउटसाइडर्स के साथ तो उसके लाखों ट्रांजेक्शन होंगे, लाखों वेराइटी नहीं है, but mainly there are four varieties. There are some people जिसको वन ट्वेंटी, वन फोर्टी में बेचा है, देयर आर सम कस्टमर जिसको 110 में बेचा है, एंड सो ऑन। तो चार वेराइटी आ गई। अरे तो ऐसे में क्या करना चाहिए? तो सी लॉ ने बोला सीधा एवरेज मत निकालो, पहले चार एएलपी कंप्यूट करो। मतलब सी हाउ, लुक बोर्ड पे देखते हैं ना, एक बार लगे हाँ सिंपल है सिंपल है, लेकिन अभी ट्विस्ट आएगा। पहले बताओ कपम का फॉर्मेट क्या था? कपम मेथड का format price charge in comparable uncontrolled transaction. तो वो कितना है देखो, 140 डॉलर भी है और कहीं 110 है, तो कभी 150 भी है, फिर 120। फॉर्मेट याद करो। फिर क्या करते हैं हम लोग, ऐड और लेस, हाँ, adjustments to account for differences between IT and UT. मतलब ऐसे डायरेक्ट एवरेज नहीं निकालने का होता है, पहले एडजस्टमेंट्स करने का। मीन्स एक एक ट्रांजेक्शन को लेके बैठो। जैसे सी पहले मैं 140 को लेके बैठूंगा, हाँ 140 एफओबी पे था, ये सीआईएफ पे था, तो उसको करो रिकंसाइल। अरे ये एफओबी पे था, एफओबी मतलब छोटू होता है ना, तो ऐड इंश्योरेंस फ्रेट एंड फिर डिस्काउंट वारंटी वो सब करेंगे। फिर इसका काम सलट गया तो ये हो गया, देखो ऐसे ऐसे करके इसका एक एएलपी आ गया। फिर 110 को लेके बैठेंगे एंड 110 का मुकाबला होगा 125 के साथ, and then again we will see the differences between IT and UT, and फिर उसको प्लस माइनस करना पड़ेगा। मतलब सोचो ना, बाकायदा मुझे चार चार एएलपी कंप्यूट करनी पड़ेगी।
लेकिन एक बार अज्यूम करो ऐसा कोई एडजस्टमेंट नहीं है। अरे आगे बढ़ना है ना अपने को, तो समझ गया ना, समझ गया ना अभी क्या होता है वो। तो लेट्स अज्यूम ऐसा कोई एडजस्टमेंट नहीं है, तो this remains 140 but this remains 110, 150, 120। See answer मैंने सेम ही रखा, लेकिन मैं तुमको क्या कन्वे करना चाह रहा हूँ समझा, कि पहले एड और लेस एडजस्टमेंट्स वाला काम सलटा दो, मतलब बाकायदा सोचो चार चार में एएलपी निकाल के बैठा हूँ। Now you have to take the average, take take the average. अरे तो ये क्या करना पड़ेगा, सबको ऐड कर दो, फिर डिवाइडेड बाय 4, क्या आया आंसर? अरे this plus this plus this plus this divided 4 कितना आया? डिवाइडेड 4 भी कर दो ना, हंड्रेड एंड थर्टी डॉलर्स। अरे तो एएलपी आ गया अपना, एएलपी इज 130 डॉलर्स। मतलब डायरेक्टली एवरेज नहीं निकालना होता है, पहले जितने भी प्राइसेस अपने पास है उसको ऐड और लेस एडजस्टमेंट्स करके एएलपी पे पहुंचना पड़ता है। फिर एएलपीओ का average is the main ALP, ALPO का average is the main ALP. अब वो इन एएलपीओ को भूल जाओ अभी, इनका काम हो गया, बस एवरेज आ गया ना, भूल जाओ अभी। अब अपना मेन एएलपी ये हो गया। नाउ कंपेयर, अब करो डायलॉग बाजी, shown more cheating hence comma वो सब कंक्लूजन लिखते हैं ना, कंक्लूड करो इसको। 130 डॉलर्स होना चाहिए और भाई साहब ने कितना दिखा है 125। वाह, शोन लेस चीटिंग। आयुष बात नहीं कर रही, शेट वापस बोलूंगा। सिंस एएलपी 130 डॉलर्स है तो सच्चा सेल प्राइस 130 होना चाहिए, लेकिन इसने 120 भी दिखाया खाली, सिर्फ 130 25, मतलब इनकम कम दिखाई, फील किया। चीटिंग कितने से कम दिखाई है? पांच डॉलर। तो क्या करते, पांच डॉलर इसकी इनकम ऐड करते ना, लेकिन नहीं, इधर एक रूल है अभी, कभी भी एवरेज निकालने की नौबत आती है, एवरेज एवरेज तीन परसेंट का डिफरेंस चलता है, तीन परसेंट जितना डिफरेंस है तो चलेगा। पहले डिफरेंस आ रहा है कि नहीं? अरे होना इतना चाहिए, है इतना, पहले ये डिफरेंस की बात हो रही है यार। 130 होना चाहिए ना अपने हिसाब से, इन लोगों ने 125 दिखाया ना, कम दिखाया ना, तो मैं ये डिफरेंस का बोल रहा हूं। तो यह डिफरेंस अगर 3% तक है तो गवर्नमेंट चला लेगी। 3% of actual price, 3% of actual price. ये देखो क्या लिखा है, ये एक्चुअल प्राइस है ना, look at this, 3% of actual price. तो निकालो एक्चुअल प्राइस का 3%। एक्चुअल प्राइस तुम लोग सुन रहे हो, होश है नींद के नशे में? एक्चुअल, ये देखो एक्चुअल।
एक्चुअल क्या है 125, तो निकालो 3% ऑफ 125 कितना आया, तो that comes to 3.75 dollars. मतलब इतना डिफरेंस है तो चलेगा। अब देखो है कितना, पांच, 130 माइनस 125, डिफरेंस कितना हो गया 5। अरे मैं ऐसे क्यों बोल रहा हूँ 5 ज्यादा हो गया ना, 5 इज इससे चौटा के बड़ा बड़ा अमाउंट है, और इतना बड़ा डिफरेंस है तो गवर्नमेंट बर्दाश्त नहीं करेगी, इतना बर्दाश्त कर लेगी। बर्दाश्त करना मतलब टॉलरेंस, इसको बोलते हैं टॉलरेंस बैंड। अरे ये जो मैंने निकाला ना, इसको मार्केट में क्या बोलते हैं लोग, टॉलरेंस बैंड। बैंड मतलब बैंड है, मतलब एक बैंड है, इतना हम टॉलरेट कर सकते हैं। And what is that band, 3% बस। मतलब ये देखो ये एक्चुअल प्राइस है, फील करो ये एक्चुअल प्राइस है, वहां से 3%, मतलब 125 है ना, 125 एक्चुअल प्राइस है ना, वहां से 3% ऐड करो, 125 प्लस ये करो ना, एक बार करो ना, और एक 125 में एक बार ऐड करो, 125 प्लस ये 3 पॉइंट कितना हो गया 128.75। मतलब ये बैंड तक ठीक है, बट तो बैंड के बाहर चला गया, बैंड बजा दी तूने तो, मतलब 128 भी नहीं, तेरा तो 130 है, तो वो टॉलरेंस बैंड के बाहर है। सो इन शॉर्ट लॉ एक बर्दाश्त की सीमा रखी है, उतना हम बर्दाश्त कर लेंगे, ज्यादा बर्दाश्त नहीं होगा। लेकिन ये इसका डिफरेंस तो ज्यादा ही हो गया ना, ज्यादा होगा तो सुनो क्या होगा, एंटायर डिफरेंस। तुम लोग समझो मैं इसको स्ट्रेस क्यों किया एंटायर, नहीं तो पब्लिक क्या बोलती है, इतना तो चलता है ना, तो कुल डिफरेंस कितना है, जो कुल, कुल 5 का है तो 5 में से इतना तो चढ़ा लो, इतना चला लो बैलेंस। नहीं, ऐसा नहीं है लॉ का, ऐसा देखो बर्दाश्त हो गया तो हो गया, नहीं हुआ तो जरा भी नहीं होगा, फिर आखा डिफरेंस इनकम में जोड़ेंगे। और इधर तो आखा डिफरेंस, आखा मतलब दिस माइनस दिस 5, एंटायर 5 विल बी एडेड। लेकिन मेरे को बताओ what is the logic of this? Logic समझने के रट्टा मारने से, रट्टा नहीं मारने का होता है। क्यों अचानक ये पॉइंट क्यों आ गया? अभी तक तो नहीं बोला था मैंने। अभी तक क्यों नहीं बोला था? क्योंकि ये रूल एवरेज सिनेरियो में ही एप्लीकेबल है। मतलब पता अगर ऐसा होता ना, सारे जहां को मैं एक ही प्राइस पे बेच रहा हूं, यूनिफॉर्म प्राइस, सुन लो ना क्या बोल रहा हूं, अगर सारे जहां को यूनिफॉर्म प्राइस पे बेचता ना, फिर तो एक डॉलर का भी डिफरेंस बर्दाश्त नहीं करेगी गवर्नमेंट। ये एवरेज है ना, इसलिए गवर्नमेंट बर्दाश्त कर रही है। मेरे बोलने की टोन से लॉजिक समझ जाएगा अपने आप। अरे क्यों, ये क्या लॉजिक है इसका बताओ ना। सी, जब आउटसाइड प्राइस में इतनी वैरायटी है तो असेसी को बेनिफिट ऑफ डाउट मिलता है। मतलब असेसी बोल सकता भाई इतना वैरायटी है ना, ये भी एक वैरायटी है, बोल क्या करना है।
अरे इस, इस प्राइस पे उंगली उठी है, गवर्नमेंट की उंगली उठी है कि तू चीटर है, चीटर है, चीटर है, तो असेसी बोल सकता है उंगली नीचे रख, आउटसाइड प्राइस में इतना वेराइटी है ना, इतना वेरिएशन, तो ये खुद एक अलग वेराइटी है, क्यों वेराइटी नहीं हो सकती है? अरे मतलब असेसी को बेनिफिट और डाउट मिलना मतलब एक ऐसा माइंड में आता नहीं यार शायद असेसी सच्चा भी हो सकता है, क्योंकि इतना वेरिएशन है ना। सी अगर सारे जहां को हमने बोल बात कर एक ही प्राइस से बेचा होता ना, फिर तो हम लोग पत्थर की लकीर लग, डाल के बोल सकते हैं भाई सबको तूने ये भाव में बेचा ना, तो इसको चार आना आठ आना कम भी क्यों, एक डॉलर भी कम क्यों, फिर तो थोड़ा भी बर्दाश्त नहीं करेंगे, फिर तो बोलते हैं हम लोग कॉन्फिडेंटली उस पर शक कर सकते हैं। लेकिन इधर के अपने इतना इजी नहीं है ना बंदे पे शक करना, इतनी वेरिएशंस है। इसलिए लॉ ने क्या बोला, चलो एक काम करते हैं, पहले तो इतने वेरिएशंस पे एक अपने को एवरेज आउट करना पड़ेगा एंड फिर देखेंगे। फिर अगर एवरेज के मुकाबले, बोलना सीखो, एवरेज के मुकाबले तेरा जो एक्चुअल वाला है वो अगर थोड़ा बहुत ही डिफरेंस आ रहा है ना, चला लेंगे, बट अगर बहुत डिफरेंस है फिर तो आखा डिफरेंस तेरी इनकम में ऐड करवा देंगे। इससे पता है क्या करना चाहिए, पहले ये स्टेप बाय स्टेप बताओ, हाउ विल डू, पहले क्या फिर क्या फिर क्या, बताओ पहले क्या करना है। पहले तो जितने भी प्राइसेस है ना उसको लेके एड और लेस एडजस्टमेंट्स वाला कार्यक्रम निपटा दो, और वो मोस्टली सब में डालेंगे नहीं। जब लोग ये सब टेस्ट कर रहे होते हैं ना तो उन लोग उतना मगजमारी नहीं करते, और तुम लोग कभी सम भी देख लोगे ना मॉड्यूल में, पास्ट पेपर में, ये सब दिखेगा ही नहीं। तो लेकिन बाद में उससे गलतफहमी पैदा हो जाती है ना, डायरेक्ट एवरेज निकाल दो। इससे मैंने डीपली बताया कि पहले ये सब करने का, जो यूजुअली तुमको सम्स में दिखेगा नहीं, कि सम बनाने वाले का ऐसे सम में टारगेट क्या होता है, to test this knowledge. But अगर कोई सम टेढ़ा मेढ़ा बनाना चाहे तो वो तो कर सकता है। क्या कर सकता है, ये चारों ट्रांजेक्शन में नखरे चालू कर देगा, ये ऐसा था, ये ऐसा था, F O B C I warranty वगैरह। तो first what you should do, do all adjustments and arrive at the four A L Ps, जो भी फोर, जितने भी मेरे एग्जाम्पल में फोर थे, देन एवरेज आउट करो। फिर क्या करोगे, फिर check the tolerance band, check the tolerance band. वो कैसे करना चाहिए, पब्लिक को थ्री परसेंट तो याद रह ही जाएगा, नाइन्टी परसेंट पब्लिक पता है क्या भूल जाती है, अरे थ्री परसेंट किसका था यार, अचानक ब्लैकआउट हो जाता है। इससे मेरे ऐसा पागल आदमी स्ट्रेस करते रहेगा। Actual price three percent of actual, मतलब एक्चुअल है कालू वाला, इसका थ्री परसेंट लेना है तो निकालो इसका थ्री परसेंट, फिर जो भी आया ना देन व्हाट टू डू, इसका क्या करना चाहिए, कंपेयर विद डिफरेंस, है ना। बेस्ट पता है इसका ऐसा एग्जाम में ऐसा वर्किंग दिखाने का, देखो A L P one thirty actual.
125, ये देखो प्रेजेंटेशन के लिए अच्छा रहता है ऐसा, ये आ गया अपना डिफरेंस, बराबर ना। And then how much government is ready to tolerate, 3.75, and then देखना चाहिए नहीं भाई इसका डिफरेंस तो ज्यादा है, तो नीचे कंक्लूजन दे देना चाहिए। अरे प्रेजेंटेशन है सब में, ये तो आपने देख देख के समझ लिए, लेकिन एग्जाम में दिखाना होता है पर्टिकुलर वे, तो ऐसा दिखाना है। ए एल पी 130 था, एक्चुअल 125 है, डिफरेंस 5 आ रहा है, अब 5 आ रहा है वो बर्दाश्त हो सकता है कि नहीं देखना पड़ेगा, तो उसके लिए राइट साइड में वर्किंग कर दो छोटी सी, 3% ऑफ एक्चुअल प्राइस, एंड देख लो उसके मुकाबले अगर डिफरेंस ज्यादा है तो नीचे कंक्लूजन क्या डालोगे, since the difference is more than 3% of actual price, entire difference shall be added to the income of the assessee. लेकिन यही अगर चेंज करो, सुनो चेंज करो, बाई चांस ऐसा होता ये 127 होता, देखिए स्मार्टनेस मैंने इसको चेंज किया है, समझा ही नहीं क्या बोलना चाह रहा हूँ। अरे मैं जोश जोश में इसको चेंज करता तो एक्चुअल चेंज तो 3% भी चेंज हो जाता ना यार। थोड़ा बुद्धि लड़ाओ ना, क्या बोलना चाह रहा हूँ। अगर मैं बच्चों को सिखाने के चक्कर में जोश जोश में एक्चुअल को चेंज करता तो क्या होता, अरे एक्चुअल चेंज तो एक्चुअल का 3% भी चेंज होता ना, लेकिन मेरे को उतनी मेहनत नहीं करनी थी। मेरा 3.75 आया हुआ है which was based on actual, इससे मैंने एक्चुअल को नहीं हिलाया। इससे बच्चों को क्या बोला, मान लो अगर ये 127 होता तो मानो, मानो क्या आया फिर, फिर तो डिफरेंस खाली 2 है, एंड 2 वाला डिफरेंस is बड़ा कि छोटा, ये तो छोटा डिफरेंस 3.75 के मुकाबले छोटा है। देन, देन व्हाट, कंक्लूजन क्या लिखोगे, since the difference is less, एक सेकंड लेस देन साइन कर देता हूं, less than 3% of the actual price, the price declared by the assessee shall be accepted. मतलब उसने जो शो किया है उसको मान लेंगे, एंड एएलपी गया भाड़ में, मतलब फिर अरे फिर इसका कुछ काम नहीं है, अरे फिर हम इसको सच्चा मान के इसके प्राइस को स्वीकार लेंगे, एंड फिर एएलपी एलपी सब गया भाड़ में। एक अब अगर डिफरेंस छोटा होता तो लंबी सांस लो, लेनी पड़ेगी, तकलीफ हो जाएगी, पहले डर जाएगा तो नेक्स्ट पॉइंट से सांस लो लंबी। ये जो मैंने अभी नॉलेज दिया ना, this you to follow if there are less than 6 varieties. How many? Less than 6, less, less बोला सुना, लेस 6 और मोर होता है ना तो अलग ही थियरी है, वो पढ़ाना बाकी है।
उसमें टॉलरेंस बैंड वगैरह कुछ नहीं होता है, उसमें सिंपल एवरेज नहीं निकालते, उसमें मीडियन निकालते। मीडियन ये क्या था? मीडियन था कि मीन था? अरे mean median mode, mean median mode याद है? तो ये अपना अरिथमेटिकल मीन था, सिंपली ऐड करके डिवाइड बाय फोर करना। तो मीन अप्रोच कब आएगा? When less than six varieties, but six और मोर वेराइटीज होता है ना, मीन अप्रोच नहीं, मीडियन वाला अप्रोच है। एंड फिर उसमें टॉलरेंस बैंड नहीं होता है, रेंज कॉन्सेप्ट होता है। क्या बोला? रेंज कॉन्सेप्ट। मीन में टॉलरेंस बैंड, मीडियन में रेंज कॉन्सेप्ट। वो वाली चीज क्या है बतानी बाकी है, लेकिन इतना तो सुन लो ना कि ये ज्ञान जो अभी प्राप्त हुआ है इसका यूज कब करना है? व्हेन लेस देन सिक्स भी नहीं, लेस बोला है, मतलब अप टू फाइव भी बोल सकते हैं, लेकिन let's say less than six. Act में भी ऐसा लिखा, less than six, less than six varieties. और एक चीज, हाँ, ये तो मैंने ना कपम को बेस देके सीखा है। तुम लोग पता है कितने लोगों को नींद के नशे में क्या लगता है, हाँ इतने सारे मेथड खोल के रखोगे तो वेराइटी आएगा ही ना। कपम भी करोगे, रपम भी करोगे, सीपीएम भी करोगे, टनम भी करोगे तो वेराइटीज आएगी ना। बहुत सी वेराइटी इसलिए नहीं आई है कि मैं सब मेथड ट्राई करके बैठा हूं। मेथड एक ही लेना होता है। How to compute LP, how, how, how का, how as per the most appropriate method. तो सुनो, इन पांच मेथडों में से ये दो नाम क्या है, कपम, रपम, पसम, सीपीएम, टनम, इनमें से चुनना कोई एक ही है। जैसे मान लो मैंने इसको चुना, फिर उसके अंदर वैरायटी निकली थी। नहीं, कभी कभी क्या हम लोग क्या हाँ हाँ में हाँ मिलाते हैं, लेकिन बाद में कहीं ना कहीं मिसअंडरस्टैंड बैठ जाती है, तुमको भी रियलाइज नहीं होता है। क्या मिसअंडरस्टैंडिंग कि हमने इतने मेथड्स किए इसलिए इतनी वैरायटी आई। सी हम लोग मल्टीपल मेथड तो कर ही नहीं सकते। लॉ ने पांच मेथड खोले, अपने को तो कोई मोस्ट अप्रोप्रिएट में से कोई एक ही मेथड पकड़ना पड़ता है ना, लेकिन उसमें वैरायटी आ गई। तो सी मैंने कैसा माहौल किया था, गौर से देखना, कपम वाला मेथड लिया था। इट वाज नॉट रपम पसम सीपीएम नहीं था, ये कपम था फर्स्ट मेथड, उसमें चार वैरायटी आई थी। Means within a method varieties. I hope you understand मैं क्या स्ट्रेस कर रहा हूं। ओके टेल मी, मेरे को हर मेथड में बताओ how varieties are possible. First method कपम में तो वैरायटी हो सकती है, मैंने बता ही दिया ना, क्योंकि ऐसे आउटसाइडर प्राइस वेरिएशंस आ रही है। सेकेंड मेथड क्या याद करो, रीसेल प्राइस मेथड, उसमें भी वैरायटी आ सकती है। अरे इन शॉर्ट मैं क्या कर रहा हूँ, हर मेथड में ये बोलना चाह रहा हूँ कि वेरिएशन आ सकते हैं, लेकिन अपने को क्या पढ़ना है, ठीक है आ सकते हैं ना, तो करना क्या है, जितने वेरिएशंस आ रहे हैं ना उतने वेरीड एएलपीज निकाल लो एंड फिर उसको एवरेज आउट कर दो एंड फिर चेक करो कि डिफरेंस कितना है, और difference 3% ऑफ एक्चुअल प्राइस से कम है या फिर उतना ही है तो चल जाता है, लेकिन अगर डिफरेंस बड़ा है तो पूरा इनकम में add. But this approach you to follow when there are less than 6 varieties, और 6 से ज्यादा वेराइटी बहुत कम होता है, बट अगर हुआ तो उसके लिए भी लॉ ने इलाज निकाल के रखा है, मीडियन वाला।